नमस्कार, आज हम बात करेंगे आपकी जो सेकेंड यूनिट है pressure मेजरमेंट के बारे में कि ये क्यों आवश्यक है। जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका जो केमिकल इंडस्ट्रीज़ है उसमें जो भी केमिकल की प्रोसेसिंग होती है वो या तो लिक्विड फॉर्म में होती है और अदरवाइज़ वो गैस के फॉर्म में होती है। तो चाहे लिक्विड फॉर्म की बात करी जाए या गैस फॉर्म की बात करी जाए, दोनों ही केसेस में क्या है कि जो आपका pressure है अगर वो हाई हो जाता है तो क्या होगा, आपको पता है कि जो केमिकल का ट्रैवलिंग होता है वो किसके थ्रू होगा, या एक स्थान से दूसरी जगह हम लोग किसके थ्रू भेजते हैं, पाइप के थ्रू। तो सामान्यतः होता क्या है कि यदि दाब ज़्यादा हो गया तो जो आपका पाइप है वो फटने का डर रहेगा या टैंक फटने का डर रहेगा। अदरवाइज़ आपको पता है कि जो आपका बॉयलर है वो भी देखिए कई कई बार आप सुनते होंगे कि बॉयलर फट गया। तो ऐसा क्यों होता है, जब दाब जो है ज़्यादा हो जाता है तो उस केस में क्या होता है कि पाइप या टैंक के फटने का डर एक बना रहता है, जिस वजह से दाब का मापन बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो जाता है किसी भी केमिकल की इंडस्ट्रीज़ में। तो यही आपका इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है, इसको आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेके कि इंडस्ट्रियल प्रोसेस में सामान्यतः लिक्विड या गैस दोनों का प्रयोग किया जाता है, अतः इनको कंट्रोल में रखने के लिए इनके दाब का मापन करना आवश्यक हो जाता है। Pressure मेजरमेंट मेजरमेंट का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है किसी भी केमिकल इंडस्ट्रीज़ में। केमिकल प्रोसेस को फाइनल करने के लिए pressure मेजरमेंट एक महत्वपूर्ण योगदान देता है, क्योंकि इंडस्ट्रियल प्रोसेस में गैस या लिक्विड का प्रभाव पाइप पाइप के द्वारा ही होता है। अतः जो है दाब का मापन सही से ना किया जाए तो इनके फटने का डर भी रहेगा। अतः दाब को नियंत्रित करने करके जो है पाइप अथवा टैंक को फटने से रोका जाता है। यही आपका लिखा हुआ है और यही आपको लिख लेना है कि pressure मेजरमेंट क्यों आवश्यक है किसी भी केमिकल इंडस्ट्रीज़ में।